बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Second year biology chapter number 16 support and movement के अंदर आज हम स्केलेटल सिस्टम के कुछ मेजर फंक्शंस पढ़ेंगे, यानी स्केलेटल सिस्टम के क्या क्या फंक्शंस हैं। सो ये आपको स्केलेटन नज़र आ रहा है, हम इसी से रिलेट करेंगे फंक्शंस को। सो सबसे पहले तो आपको नज़र आ रहा है कि जी स्केलेटल सिस्टम सहारा देता है, ठीक है, it gives support. सो सबसे पहला फंक्शन क्या होगा, it gives support, सही। और इसके अलावा आपको क्या नज़र आ रहा है कि ज़ाहिर बात आपको देखें तो इसमें दो बाजू और दो टांगें, यानी जो शेप है वो भी इससे मेंटेन हो रही है, it gives shape, ठीक है, कि ये बॉडी को सपोर्ट भी दे रहा है साथ शेप भी दे रहा है, सही। इसके अलावा अगर आप नोट करें मसलन जो ये स्कल है, खोपड़ी, ये प्रोटेक्ट करती है ब्रेन को, it protect brain, ठीक है। इसके अंदर दिमाग होता है जो कि बहुत नाजुक कह लें बॉडी ऑर्गन है। इसके अलावा जैसे रिब्स होते हैं, जो छाती की हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, it protects, ये क्या क्या प्रोटेक्ट करती है बोला, इसके अंदर क्या क्या होते हैं, लंग्स, ठीक है जी, लंग्स के अलावा हार्ट भी इसके अंदर होता है, सो यानी ये हार्ट को प्रोटेक्ट करती हैं इसकी हड्डियाँ। इसके अलावा वर्टिब्रल कॉलम के अंदर क्या होता है बोला, वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम क्या करता है, प्रोटेक्ट, यार कॉलम सही नहीं लिखा मैंने, वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, it protects, किस चीज़ को ये प्रोटेक्ट करता है, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, it will protect spinal cord. So अगर हम देखें तो यानी ये सब वाइटल ऑर्गन्स हैं, ठीक है। वर्टिब्रल कॉलम जो स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट कर रहा है, लंग्स, हार्ट, और ये जो कह लें कि जो स्कल है ये ब्रेन को प्रोटेक्ट कर रही है, सही। So these are all vital organs, यानी ये बड़े इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए। तो एक किस्म की ये क्या प्रोवाइड कर रहा है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। So it is also a part time protector, ठीक है, यानी it gives protection, यानी यहाँ से हम क्या नतीजा निकालेंगे, it gives protection, सही। Support, shape and third one हमारे पास क्या आ गया, प्रोटेक्शन। इसके अलावा आपको नजर आ रही है यहाँ पे जॉइंट्स हैं, ठीक है, ये जॉइंट्स क्या, यानी जिस तरह फिंगर्स के जॉइंट्स हैं या आपके ये नी जॉइंट, ये नी जॉइंट है, एल्बो जॉइंट्स हैं, ठीक है, शोल्डर जॉइंट्स हैं, ये जॉइंट्स क्या देते हैं, क्या प्रोवाइड करते हैं, they provide us movement, ठीक है। तो चौथा फंक्शन क्या आ जाएगा कि they provide us movement, यानी इन जॉइंट्स की वजह से इनके साथ यानी मसल्स अटैच हुए होते हैं, ठीक है। एक्सटेंसर और फ्लेक्सर्स हम पढ़ेंगे आगे जाके मसल्स के बारे में भी। सो मसल्स जो से हैं वो इन जॉइंट्स के ऊपर मूवमेंट क्रिएट करते हैं, सही। तो इसके अंदर भी स्केलेटन का बहुत बड़ा रोल है। इसके अलावा जो बोन्स है ना, इसके अंदर कैल्शियम फास्फेट स्टोर होता है, CaPO4, calcium phosphate. सो इसके अंदर कैल्शियम यानी कह लें कि साल्ट के तौर पर मौजूद होता है, तो साल्ट्स के अंदर आयंस होते हैं। सो ये आयंस होम्योस्टेसिस के अंदर भी रोल प्ले करता है, यानी मिनरल होम्योस्टेसिस कह लें कि इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम भी बाज़ का इसमें अटैच होता है, ठीक है जी। सोडियम के प्रोपोर्शन भी होती है इसके अंदर इस तरह, तो ये सोडियम एंड पोटाशियम भी थोड़ा बहुत शामिल होता है, ठीक है, सोडियम और पोटाशियम। तो इस तरह आयंस की होम्योस्टेसिस के अंदर इसका रोल होता है, ठीक है, कि ये स्टोर कर लेता है, सही। सो आयंस या मिनरल्स की होम्योस्टेसिस के लिए भी बोन्स का रोल हो जाएगा। सो आयंस होम्योस्टेसिस या मिनरल भी कह सकते हैं, मिनरल होम्योस्टेसिस। ये कौन सा फंक्शन हो जाएगा, पांचवा फंक्शन हो जाएगा, सही। इसके अलावा जो बोन्स होती है ना, इसके सेंटर के अंदर, ठीक है, एक बोन मैरो होता है, ठीक है, इसकी बोन्स के अंदर क्या होता है, bone marrow. What is this, मैं इससे ले देता हूँ। सो यहाँ पे बोन मैरो में क्या होता है, कोई आइडिया है? नहीं। सो ब्लड सेल प्रोडक्शन होती है, ब्लड सेल प्रोडक्शन, कि आपका जो खून बनता है वो हड्डियों के गूदे के अंदर बनता है, ठीक है। जो हड्डियों का गूदा होता है उसके अंदर सेल जो से बनते हैं, RBCs भी उसी में बनते हैं, और जो WBCs white blood cells होते हैं, प्लेटलेट्स वगैरह, ये सब इसी के अंदर बनते हैं। तो ये इसका छठा फंक्शन हो जाएगा कि ये ब्लड बनाने में भी मदद करता है। So major functions of skeletal system ने क्या क्या पढ़े, सबसे पहले तो ये कि सपोर्ट दे रहा है, ठीक है, जाहिर बात आपके सारे स्ट्रक्चर को फ्रेमवर्क प्रोवाइड कर रहा है, और इस फ्रेमवर्क से आपको एक शेप मेंटेन होगी, ठीक है, यानी आप उसी स्केलेटन के ऊपर ही आपकी सारी शेप होगी। उसके बाद फिर हमने देखा ये प्रोटेक्ट कर रहा है, मतलब ब्रेन जो सा है, स्कल जो सा है वो ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है। फिर रिब्स या जो छाती की हड्डियाँ होती हैं ये लंग्स और हार्ट को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। वर्टिब्रल कॉलम जो है वो स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड सिंगल होता है वैसे, ये निकाल देता है, सही, स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट कर रहा है। सो इस तरह प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है। इसके अलावा इसके अंदर मूवमेंट यानी जो जॉइंट्स होते हैं, ठीक है, जॉइंट्स के साथ मसल्स अटैच होते हैं, वो इनकी मूवमेंट करते हैं, जैसा नी जॉइंट हो गया, एल्बो जॉइंट्स हैं, रिस्ट जॉइंट है, या फिर फिंगर्स के जॉइंट्स होते हैं, ठीक है, ये मूवमेंट क्रिएट करते हैं। और फिर इसमें हमने देखा जी मिनरल होम्योस्टेसिस, यानी इसके अंदर कैल्शियम फास्फेट होता है, सोडियम पोटाशियम इसके अंदर स्टोर होते हैं। सो अगर ब्लड में ज़्यादा हो मिनरल्स तो वो इसके अंदर स्टोर कर दिए जाते हैं, ठीक है, और अगर ब्लड को ज़रूरत हो तो इसमें से निकाल लिए जाते हैं, तो मिनरल होम्योस्टेसिस में रोल प्ले करेगा। और लास्ट वन इसका फंक्शन पड़ा हुआ ये कि जो इस बोन्स का सेंट्रल पोर्शन होता है, जो अंदर वाला हिस्सा होता है, ठीक है, उसे बोन मैरो कहा जाता है और बोन मैरो के अंदर ब्लड सेल्स बनते हैं, सही। और जो स्केलेटल सिस्टम है और ब्लड सेल्स वगैरह सब कनेक्टिव टिश्यूज़ के अंदर आते हैं, सही। तो आगे हम पढ़ते हैं आगे मज़ीद इसके बारे में, सही। सो ये स्केलेटल सिस्टम के मेजर फंक्शन हो गए। अब हम चलते हैं इंडोस्केलेटन की तरफ। सो ये आपको डायग्राम नज़र आ रही है। अच्छा, इससे इंडोस्केलेटन क्यों कहा जाता है? Why it is endo? So it is present inside, ठीक है, या इनसाइड से क्या मुराद है? It is not visible, ठीक है, इसे आप ऐसे आंखों से देखकर नहीं बता सकते कि कहाँ पे स्केलेटन मौजूद है, सही। So it is present inside of the body और ये यूजुअली नज़र नहीं आता। हालांकि इसी स्केलेटन की वजह से हमें सारी शेप मिलती है बॉडी को, लेकिन ये फिर भी आपको बाहर नज़र नहीं, इसलिए इसे हम इंडोस्केलेटन कहते हैं। तो इस इंडोस्केलेटन जो बेसिकली ये बना होता है, ये इसके दो पार्ट होते हैं, यानी वन is bone, ठीक है, जो कि बहुत हार्ड होती है, ठीक है, and second one is cartilage, जिसे नरम हड्डी भी आम ज़ुबान में कहा जाता है, ठीक है। इसे आप चबा भी सकते हो, जबकि जो हड्डी होती है ये कभी भी यानी इसे चबाना बहुत मुश्किल होता है, बहुत हार्ड होती है, सही। और दूसरा कार्टिलेज है। सो बोन और कार्टिलेज की मज़ीद डिटेल में जाने से पहले हम पहले इसको क्लासीफाई करते हैं, यानी ये दोनों किस में आते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज़ के अंदर, ठीक है। अगर आपको एनिमल टिश्यूज़ याद हो तो उसमें चार किस्म के थे, मसलन एपिथेलियल टिश्यू था, मसल्स थे, कनेक्टिव टिश्यूज़ थे और नर्व टिश्यूज़ थे, सही। तो ये कनेक्टिव टिश्यू की कैटेगरी के अंदर है, बोन्स एंड कार्टिलेज बहुत कम ज़्यादा कनेक्टिव टिश्यूज़, और ये दोनों सेल से बने होंगे, both consist of the cells. आगे सेल्स की बात करते हैं, हम सब बोन कौन से सेल से बनेगी, कार्टिलेज कौन से सेल्स, वो हम आगे जाके बात करते हैं। इससे पहले इंडोस्केलेटन और एक्सोस्केलेटन के दरमियान एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा आपको मैं कंपैरिजन देता हूँ। मसलन आपने इसके बारे में जानते हैं, ये कहाँ आपने देखा हो किसी मूवी के अंदर, सो नहीं पता तो मैं चले बताता हूँ। It is present in the Terminator, ठीक है। टर्मिनेटर की सीरीज़ अगर आपने देखी हो तो उसके अंदर इसी तरह का, यानी मैन मेड इस शक्ल का हीरो होता है, ठीक है, और उसके अंदर इस तरह का ढांचा होता है जो कि लोहे का बना होता है, सही, और ये भी काफ़ी पावरफुल होता है। सो टर्मिनेटर हो गया, और दूसरी तरफ इसको आप मे भी जानते हो, it is Iron Man, ठीक है, आयरन मैन है, और ये दोनों बहुत हिट मूवीज़ गई हैं, ठीक है। दोनों में फ़र्क क्या है बेसिकली, ये जो सा टर्मिनेटर है it is an example of endoskeleton, ठीक है, कि इसमें जो हीरो होता है उसके अंदर ये मशीन सारी फिट होती हैं, सही, यानी बेसिकली उसके अंदर हड्डियां वगैरह नहीं होती, बल्कि उसके अंदर ये सारी मशीन होती है जिसके ऊपर सिंपल कवर होता है गोश्त का, सही। जबकि आयरन मैन में क्या है कि ये एक्सोस्केलेटन है, ठीक है, this is exoskeleton, कि ये इसकी बॉडी के अंदर नहीं होता बल्कि बाहर होता है, यानी ये जो सा कवर इसने पहना हुआ ये उतार सकता है इसे, सही। सिंपल अगर ये उतार देगा सिंपल ह्यूमन बन जाएगा, और जब ये पहन लेता है तो इसके अंदर काफ़ी पावरफुल पावर्स आ जाती हैं, ठीक है। और मूवीज़ शायद आपने देखी हो। सो यहाँ से आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो इनसाइड होता है, यानी जो बॉडी के अंदर प्रेजेंट होगा उसे endoskeleton कहेंगे, और जो बॉडी के बाहर होगा वो exoskeleton होगा, सही। सो exoskeleton इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, इंसेक्ट्स के अंदर होता है, वो सारी डिटेल्स हम कवर कर चुके हैं, सही। सो अब हम चलते हैं जी endoskeleton के अंदर। सो endoskeleton के अंदर दो पार्ट से हमने बात की कि एक है bone, first one is bone and second one is cartilage. अच्छा, इस बोन और कार्टिलेज को आप फील भी कर सकते हैं। मसलन अगर आप नोज़ पे अपने सामने वाले हिस्से पे हाथ रखेंगे तो आपको ये आप इसे हिला सकते हैं, ठीक है, आपको फील होगा कोई नरम चीज़ है अंदर। लेकिन जो जो आप हाथ ऊपर लेके जाएंगे, ठीक है, अपनी पेशानी की तरफ, तो आपको फील होगा आगे कोई सख्त हिस्सा शुरू हो गया, सही। सो ये दोनों कह लें कि स्केलेटन का पार्ट है, ठीक है। जो पहले वाली हड्डी थी ये कार्टिलेज है जो आपको नीचे नज़र आ रही है, सही, और ऊपर वाली हड्डी जो सी है, सॉरी ऊपर वाला जो पार्ट है इसे हम बोन कहेंगे, सही। कार्टिलेज नरम हड्डी को कहा जाता है, नरम हड्डी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और ये सख्त हड्डी होती है, सही। आप भी कहेंगे क्या हड्डी, <laughs> चलो खैर। सो ये कार्टिलेज और बोन्स का दरमियान, सो बोन से स्टार्ट करते हैं। सो बोन सबसे पहले तो ये है सख्त होती है, it is hard rigid, ठीक है, हार्ड भी सख्त, हार्ड रिजिड होती है। इसके अलावा फाइब्रस होती है, जिसके अंदर फाइबर, चले हम बोन्स का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। मसलन ये एक बोन है, ठीक है, जिसके अंदर इनका क्रॉस सेक्शन भी आपको नजर आ रहा है। सो इसके ऊपर एक लेयर होती है, ठीक है, जो कि पेरीओस्टियम कहलाती है। अब आपने यहाँ पे नाम नहीं रखने जहन में, लेकिन ये कि फिर भी आपको आइडिया होना चाहिए कि सबसे पहले बोन के ऊपर एक सख्त सी लेयर होती है पेरीओस्टियम के नाम से, हार्ड कवरिंग होती है, सही। फिर इसके अंदर कह लें कि एक स्पेसिंग होती है, ठीक है, जिसके अंदर क्या मैं क्या किस रंग नहीं पोरवस सी होती है, ठीक है, स्पॉन्जी, ऐसे हम क्या कहेंगे, पोरवस इनसाइड, ठीक है। पेरियोस्टियम से क्या मुराद है कि हार्ड आउटसाइड, कि बाहर से हड्डी बहुत सख्त महसूस होती है, लेकिन अंदर से उसके अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं और अंदर ब्लड वगैरह होता है। पोरस साइड के ऊपर क्या होता है, ब्लड वगैरह होता है, ठीक है, ब्लड कैपिलरीज होती हैं इसके अंदर, सही। ब्लड सेल्स बनते हैं इसके अंदर, ब्लड सेल्स प्रोडक्शन होती है इसके अंदर, ठीक है। ख़ास तौर पर जो हड्डी का दरमियान वाला हिस्सा जिसे हम येलो मैरो कहते हैं, ठीक है, जैसे बोन मैरो कहेंगे हम, बोन मैरो, ये स्पेशलाइज्ड होता है ब्लड सेल प्रोडक्शन के अंदर, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये ब्लड सेल प्रोड्यूस करता है, ठीक है, प्रोडक्शन करते हैं पूरा, यानी ये ब्लड सेल प्रोडक्टिंग यूनिट है, यहाँ पे ब्लड सेल्स बनते हैं। सो जो बोन्स हैं वो बाहर से बहुत सख्त होती हैं, ठीक है, आउटर कवरिंग बहुत हार्ड होती है, हार्ड आउटसाइड, फिर अंदर वो पोरस हो जाते हैं, ठीक है, कि अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं जिसके अंदर कैपिलरीज होती हैं और ब्लड सेल्स बनते हैं, ठीक है। इसे हम स्पॉन्जी बोन कहते हैं, ठीक है। इस स्पॉन्जी से क्या मुराद है कि इसके अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं, जिस तरह छोटे छोटे सुराख से मुराद जिस तरह अंदर से खोखला, खोखला तो नहीं कहेंगे लेकिन छोटे छोटे अंदर सुराख होते हैं। आपने मे भी फील किया हो कभी हड्डी कटी हुई देखें अगर आप, ठीक है, जैसा कुर्बानी में अक्सर काटे जाते हैं पाए शाय, तो उसके अंदर आप देखेंगे जो बाहर वाला हिस्सा होता है बहुत मजबूत होता है, सख्त होता है, और अंदर जो है इस तरह छोटे छोटे सुराख होते हैं। और दूसरा, इस हड्डी को बनाने के लिए कोलेजन फाइबर्स बहुत रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है, यानी कोलेजन फाइबर्स। अब कोलेजन फाइबर्स यहाँ क्या है कि ये कह लें कि एक प्रोटीन्स होते हैं जिनके साथ कैल्शियम फास्फेट होता है। सो कोलेजन फाइबर्स के साथ क्या होगा, कैल्शियम फास्फेट, ठीक है, यानी कोलेजन को मज़ीद मजबूत करने के लिए कैल्शियम फास्फेट भी इसके अंदर इम्प्रेग्नेटेड होता है, ठीक है, इसके अंदर मौजूद होता है, जो कोलेजन फाइबर्स को मज़ीद मजबूत कर देता है, सही। सो ये बेसिक कह लें कि इसकी स्ट्रक्चर के अंदर जो है वो कैल्शियम फास्फेट और कोलेजन फाइबर्स होते हैं। कोलेजन जो कि प्रोटीन्स हैं, प्रोटीन्स की फाइबर्स होती है। सो इस तरह इनकी बोन्स का स्ट्रक्चर बनता है, सही। सो इसमें क्या बोन्स में हमने क्या देखा, आउटसाइड हार्ड, इनसाइड पोरस, यानी इसके अंदर छोटे सुराख होंगे, ठीक है, खाली खाने होंगे छोटे छोटे, और सबसे सेंटर के अंदर बोन मैरो जहाँ पे ब्लड सेल प्रोडक्शन हो रही होती है। अब हम देखते हैं यानी ये इसके अंदर कितने किस्म के सेल्स होते हैं। सो बोन के अंदर यूजुअली तीन किस्म के सेल्स होते हैं, ठीक है। एक तो स्टेम सेल है, ठीक है, फर्स्ट वन, इसे ओस्टियोप्रोजेनेटर सेल भी कहते हैं या फिर इसे स्टेम सेल भी कहते हैं, सही। स्टेम सेल क्या होता है, ये ऐसा ऐसा डिफ्रेंशिएट होता है, ठीक है। आप कहेंगे डिफ्रेंशिएट से क्या मुराद है कि जो स्टेम सेल है ना, ये ब्लड सेल भी बन सकता है, इस तरह काफ़ी सेल्स बन सकते हैं स्टेम सेल से। लेकिन स्टेम सेल आहिस्ता आहिस्ता जब कह लें कि बोन सेल की तरफ जाएगा, सबसे पहले ऑस्टियोब्लास्ट बनता है जो कि इमेच्योर फॉर्म है इसकी, इमेच्योर, और ये फिर ओस्टियोसाइट बनता है जो कि इसकी मैच्योर फॉर्म है, सही। सो बोन सेल्स में सबसे पहले ओस्टियोप्रोजेनेटर सेल जिसे हम स्टेम सेल कहेंगे, वो फिर इमेच्योर कह लें कि बोन सेल्स के अंदर कन्वर्ट होगा, और इमेच्योर बोन सेल फिर आगे मैच्योर होगा, ठीक है। उसके अंदर चैनल्स बनेंगे और कोलेजन फाइबर्स उसके अंदर डिपॉजिट होंगे और कैल्शियम फास्फेट आके इसके अंदर डिपॉजिट होगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये मैच्योर सेल कहलाएगा, ठीक है, और ये बोन बनाता है। जबकि इसके चौथा जो सेल है ये ओस्टियोक्लास्ट है, ये बोन डिसॉल्विंग सेल है, ठीक है। ये तीनों थे बोन फॉर्मेशन सेल्स, ठीक है, ये बोन की फॉर्मेशन कर रहे थे, बोन को बना रहे थे, फॉर्मेशन सेल्स। जबकि ओस्टियोक्लास्ट जो है, ओस्टियोक्लास्ट ये बोन को डिसॉल्व करता है, बोन डिसॉल्विंग सेल है, ठीक है, कि बोन को क्या लेंगे खाता है। जिस तरह मसलन अगर बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा कैल्शियम की कमी हो जाए, ठीक है, खून में कैल्शियम की कमी हो जाए, तो फिर क्या ओस्टियोक्लास्ट आता है और फिर वो बोन को तोड़ता है, उसमें से कैल्शियम निकालता है, ठीक है। सो यानी इस तरह बोन्स के अंदर ये चार किस्म के सेल्स होते हैं, जिसमें तीन जो है वो बोन्स बनाने वाले हैं, जिसमें ओस्टियोप्रोजेनिटर सेल, ओस्टियोब्लास्ट और ओस्टियोसाइट है, ठीक है। और दूसरा एक ओस्टियोक्लास्ट सेल है जो कि बोन डिसॉल्विंग सेल है, यानी बोन को डाइजेस्ट करता है। इसके अलावा आपको मे भी मालूम हो कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके अंदर तकरीबन 270 बोन्स होते हैं, ठीक है, 270 bones in child at birth, sorry, so 270 bones in child at birth। और फिर आहिस्ता आहिस्ता 270 जो है वो कन्वर्ट हो जाता है 206 के अंदर, सिंपल 206 बोन्स रह जाती है। सो बेसिकली होता है क्या कि वो जो 270 बोन्स होती है उसमें बहुत सी बोन्स अलहदा अलहदा होती हैं जिसके दरमियान कार्टिलेज होता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको ओस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी के ज़रिए, ओस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी होती है जो बोन को डिजॉल्व करती है, फिर बोन्स दोबारा सिरे से बनती है, ठीक है। खासतौर पर कार्टिलेज को ये ख़त्म करती है और आहिस्ता आहिस्ता बोन्स जो हैं वो बड़ी बोन्स बनती हैं, ठीक है। सो ये वहाँ पे भी यूज़ होता है, मसलन कार्टिलेज को डिजॉल्व करना जो कि अर्ली फेजेज, यानी जब कह लें कि बच्चा पैदा होता है और उसके बाद से लेकर जब तक उसकी बोन्स मुकम्मल हो जाती हैं, ठीक है, 206 बोन्स की कैटेगरी में आ जाता है वो, सही। अडल्ट की 206 बोन्स होती हैं, सही। सो ये तो हो गया बोन्स के मुतालिक। अब हम आते हैं कार्टिलेज पे। कार्टिलेज जो से है, सबसे पहले इसे हम कहेंगे what is cartilage, it is soft bone, ठीक है। कंपेरेटिवली ये सॉफ्ट होती है then bones. सो इसे सिंपल सॉफ्ट बोन कहा जाता है, जिसे आप अपने नाक में और अपने कान में फील भी कर सकते हैं। मसलन नाक जो है और कान, इसे आप हिला सकते हो क्योंकि इसके अंदर कार्टिलेज है। इसके अलावा ये फ्लेक्सिबल्स होती हैं, ठीक है। सबसे पहले प्रॉपर्टी तो होगी ये सॉफ्ट होती हैं, ठीक है। इसके अलावा ये फ्लेक्सिबल हैं। फ्लेक्सिबिलिटी आप वैसे भी नोट कर सकते हैं, मसलन नाक को छेड़ कर या कान को छेड़ कर आपको फील होगा जिस तरह कोई चीज़ है जो यानी ईजिली बेंड हो सकती है, ठीक है। इसे आप मोड़ तोड़ सकते हो, जबकि हड्डी ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है, जो ऊपर हम पढ़ चुके हैं वो उसके अंदर ये एबिलिटी नहीं है, सही। सो इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती है। और इसमें मज़े की बात यह कि इसके अंदर ब्लड वेसल्स नहीं होती, blood vessels are not present, blood vessels are not invade, ठीक है। ब्लड वेसल्स होती हैं लेकिन वो इसके अंदर नहीं हो सकती, not inside कह लो, कि कार्टिलेज के अंदर ब्लड वेसल्स नहीं होती, सही। इसलिए अगर आप सर्दियों में महसूस करते होंगे जिस तरह आपके जो सा नाक है वो ठंडी हो जाती है या आपके कान ठंडे हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि उसके अंदर ब्लड वेसल्स होती ही नहीं है। ब्लड वेसल्स नहीं होंगी तो ज़ाहिर पता है उसका उस एरिया का टेम्परेचर ईजिली डिक्रीज हो सकता है, ठीक है, उसका टेम्परेचर कम हो सकता है, सही। खासतौर पर नोज़ हो गया या फिर ईयर हो गया, सही। इसके अलावा ये कॉन्ड्रोसाइट से बनी होती है। जिस तरह ऊपर हमने ओस्टियोसाइट्स पढ़ा था बोन्स के लिए, इसके अंदर कौन से सेल्स होंगे? कॉन्ड्रोसाइट, ये आपको साइड में नज़र भी आ रहा है। तो उसमें भी एक कॉन्ड्रोब्लास्ट होता है, ठीक है, जो इससे पहले स्टेम सेल आएगा, स्टेम सेल कॉन्ड्रोब्लास्ट बनाता है, कॉन्ड्रोब्लास्ट से फिर कॉन्ड्रोसाइट बनता है, सही। और ये लिकोना इसकी कह लें कि करेक्टरिस्टिक सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर भी कोलेजन होता है, ठीक है, collagen is also there, collagen, लेकिन ये सॉफ्ट टाइप का होगा, ठीक है। सॉफ्ट किस तरह होगा कि इसके अंदर कैल्शियम फास्फेट कम होगा, COPO4 ये लेस कंसंट्रेशन में होगा, लेस प्रेजेंट, ठीक है। यानी कोलेजन फाइबर होगा सिंपल, लेकिन उसके अंदर कैल्शियम फास्फेट कम होगा, जिसकी वजह से उसके अंदर सख्ती नहीं आएगी, वो अकड़ नहीं आएगी जिस तरह के बोन्स में मौजूद है। सो ये हो गया कार्टिलेज का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन। हमने कहा फ्लेक्सिबल है, ब्लड वेसल्स नहीं होंगी, कॉन्ड्रोसाइट से बना हुआ है। अब हम इसकी टाइप्स देखते हैं। सो वैसे तो तीन टाइप्स बनती है इसकी, एक इलास्टिक कार्टिलेज है, फिब्रो कार्टिलेज, हाइलिन कार्टिलेज, सही। सो आपके बुक के अंदर दो ही टाइप्स गिवन है, यानी फिब्रो और इलास्टिक कार्टिलेज को उन्होंने कंबाइन कर दिया, सही। इलास्टिक और फिब्रो कार्टिलेज जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, सॉरी ये कम पाया जाता है। सो ये लेस प्रेजेंट होता है, कहाँ कहाँ होगा? मसलन आउटर पिनाई ऑफ ईयर, ठीक है, ईयर में होगा, ये नोज में आ जाएगा, ठीक है। एपिग्लॉटिस इससे बनता है। एपिग्लॉटिस के अलावा अब ये इंटरवर्टिब्रल डिस्क होती हैं, ठीक है। अब इसका मे भी आपको आइडिया हो ना हो, लेकिन हम आगे पढ़ेंगे कि वर्टिब्राई जो उनसे होते हैं, ठीक है, रीढ़ की हड्डी के अंदर छोटी छोटी हड्डियाँ होती हैं जिसे हम वर्टिब्राई कहते हैं, उसके दरमियान एक इंटरवर्टिब्रल डिस्क होती है, ये भी इसी से बनी होती है, इंटरवर्टिब्रल, अब स्पेलिंग मिस्टेक हो तो माफ़ कीजिएगा, इंटरवर्टिब्रल डिस्क इससे बनी हुई होती हैं, सही। सो इसकी वैसे अमाउंट कम होती है बॉडी के अंदर। जो ज़्यादातर होता है ना कार्टिलेज, वो हाइलिन कार्टिलेज होता है, ठीक है, और ये जॉइंट्स में पाया जाता है, जॉइंट्स में। सो बॉडी के अंदर जितने भी जॉइंट्स हैं उसके अंदर हाइलिन कार्टिलेज आपको मिलेगा। सो ये यहाँ पे क्या करता है कि फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है, ठीक है। जब जॉइंट मूव करते हैं ज़ाहिर बात है तो उसमें जो सडन शॉक्स होते हैं उनको एब्जॉर्ब करता है, और काफ़ी फंक्शंस हम जो हम बाद में पढ़ेंगे, सही। इसके अलावा हाइलिन कार्टिलेज आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। मसलन ये एक जॉइंट है, नी जॉइंट, इसकी ये ऊपर वाली बोन है, ये नीचे वाली बोन है, फिर इन दोनों का यहाँ पे जॉइंट बन रहा है। सो ये बीच में एक लेयर है, ये हाइलिन कार्टिलेज की होती है, ठीक।
सो जब बाज़ दफ़ा सुना होगा आपको कि जोड़ों की बीमारी होती है लोगों को, तो उसमें यह होता है कि कार्टिलेज डिजनरेट हो जाती है, कि उधर से ख़त्म होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से हड्डियाँ आपस में टकराती हैं और बहुत पेन होता है। खैर वो हम आगे जाके पढ़ेंगे क्या क्या डिजीज़ हैं, लेकिन यहाँ पे मेन चीज़ फोकस करने वाली क्या है कि ये हेलिन कार्टिलेज जो कि इसके जॉइंट्स के अंदर मौजूद है। सो हम रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या क्या पढ़ा। सो स्टार्टिंग फ्रॉम स्केलेटन, उसके फंक्शंस हमने पढ़े थे, तो हमने कहा जी कि it provide support, it provide shape, protection provide करता है, मूवमेंट, इसके अलावा मिनरल होम्योस्टेसिस के अंदर रोल था और ब्लड सेल प्रोडक्शन, ठीक है, बोन मैरो इन्वॉल्व था। फिर हमने इंडो स्केलेटन और एक्सोस्केलेटन का थोड़ा कंपैरिजन देखा कि इंडो इनसाइड होगा बॉडी के और ecto outside, sorry exo outside होगा। फिर इसको हमने कंपेयर किया, ठीक है, मॉडर्न हीरोज़ के ज़रिए, तो उसमें टर्मिनेटर जो सा था वो इंडोस्केलेटन की कैटेगरी में आता है और आयरन मैन जो है वो एक्सोस्केलेटन की कैटेगरी के अंदर हमने डाला था। और फिर हमने कहा जी कि जो स्केलेटन, इसमें दो पार्ट होते हैं, एक बोन एंड कार्टिलेज। बोन को सख्त चीज़ होती है, ठीक है, और कार्टिलेज जो है वो नरम चीज़ होती है, ठीक है। इन दोनों को आप फील भी कर सकते हैं अपने नोज़ में से। फिर हमने बोन से स्टार्ट किया, तो बोन्स में हमने कहा जी तीन बेसिक पार्ट हैं यहाँ पे बोन, सही। इसके अंदर एक इनसाइड ये पोरस होगा, आउटसाइड ये हार्ड होगा और एक बीच में खोखलापन कह लेंगे बोन मैरो होगा, सही। पोरस इनसाइड क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर ब्लड कैपिलरीज होती हैं और वहाँ पे ब्लड सेल्स बनते हैं। और बाहर से ये हार्ड होता है क्योंकि इसके ऊपर एक ऐसी लेयर होती है जिसे हम पेरियोस्टियम कहते हैं, ठीक है, वो उसके अंदर बहुत ज़्यादा साल्ट डेपोजिशन होती है, कोलेजन फाइबर्स होते हैं और साथ कैल्शियम फास्फेट काफ़ी जमा हो चुका होता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो ओस्टियोसाइट्स होते हैं वो काफ़ी क्लोज पैकिंग के अंदर होते हैं, ठीक है, इन्हें एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं, जिसकी वजह से कोई बीच में गैप नहीं छोड़ते। और इसके अलावा अंदर बोन मैरो खोखला, जिसे हम कहेंगे खोखला, हड्डी का अंदर वाला खोखला हिस्सा, और ये ब्लड सेल प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। और ये आप देख भी सकते हैं, पाए अगर कोई खाता हो तो ये इजीली पहचान सकता है इससे, सही। और फिर हमने बोन सेल्स पढ़े, तो तीन किस्म के सेल्स थे बोन जो कि बनते हैं, जिससे एक ओस्टियोप्रोजेनेटर सेल जिसे स्टेम सेल कहा था, ये ओस्टियोब्लास्ट में कन्वर्ट होता है, फिर ये ओस्टियोसाइट बनाता है जो कि मेच्योर सेल है। जबकि बोन डिजॉल्विंग सेल ओस्टियोक्लास्ट जो कि बोन को डिजॉल्व करता है। फॉर एग्जांपल अर्ली स्टेजेस के अंदर जब चाइल्ड बर्थ में होता है तो उसके 270 हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, जिन्हें आपस में जोड़ने के लिए और बीच में से कार्टिलेज रिमूव किया जाता है, वो उसके लिए ऑस्टियोक्लास्ट की ज़रूरत पड़ती है। ऑस्टियोक्लास्ट वहाँ पे फंक्शन प्ले करता है। कार्टिलेज पे आए फिर हमने कहा जी ये बोन्स के मुकाबले में सॉफ्ट होता है, so it is soft bone, flexible होता है, बोन्स जबकि फ्लेक्सिबल नहीं होती, और इसके अंदर ब्लड वेसल्स नहीं होती। जिस तरह बोन्स के अंदर पोरस था ना हिस्सा पार्ट जहाँ पर ब्लड वेसल्स मौजूद थी, इसमें ब्लड वेसल्स नहीं होती। और और इसके अंदर कैल्शियम फास्फेट कम मौजूद होता है। और कॉन्ड्रोसाइट सेल्स होते हैं जो इसके बोन को बनाएंगे, वहाँ पे ओस्टियोसाइट्स था, यहाँ पे कॉन्ड्रोसाइट्स है। और कोलेजन जो है यहाँ पे सॉफ्ट होता है, ठीक है, यानी इसके अंदर इतनी ज़्यादा कैल्शियम फास्फेट नहीं होता कि ये हार्ड हो जिस तरह बोन में होता है। फिर हमने इसकी टाइप्स देखी तो दो टाइप्स हैं, फिब्रो कार्टिलेज और हेलिन कार्टिलेज। और फिब्रो कार्टिलेज हमने देखा कहाँ पे मौजूद होता है, ear, nose, epiglottis, intervertebral disc उसके अंदर मौजूद होगा। जबकि हाइलिन कार्टिलेज आपके हर जॉइंट्स में होता है, ठीक है, जो भी मूवेबल जॉइंट्स उसके अंदर हाइलिन कार्टिलेज आपको नज़र आएगा। फिर हमने इसकी एग्जांपल भी देखी, मतलब ये दो बोन्स हैं, ये आपस में जोड़ी हैं, बीच में हाइलिन कार्टिलेज है। कार्टिलेज जब डिजनरेट होता है तो जोड़ों की बीमारी स्टार्ट होती है। फिर कल हम ह्यूमन स्केलेटन को डिटेल से पढ़ेंगे। आज का लेक्चर यहीं तक।